आज मैं साबूदाना की बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी लेकर आई हूँ। यकीन मानिए फ्रेंड, इसे देखने के बाद आप इसे ज़रूर ज़रूर से बनाएंगे। आप सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। एकदम नए तरीका से मैंने बनाया है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है डेढ़ कप भर के साबूदाना। आप कितना रेसिपी बनाने चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग कम ज़्यादा ले सकते हैं। आप चाहे तो छोटे इससे जो साबूदाना आता है वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं, या इस साइज़ का जो साबूदाना आता है बड़े-बड़े साइज़ का वो भी आप ले सकते हैं। आपके पास जो भी साबूदाना है ले सकते हैं। तो साबूदाना में बहुत सारा स्टार्च होता है और गर्दा भी होती है, तो उसको हम पहले से पोंछ लेंगे इसको। तो कॉटन कपड़ा लेंगे, उसको भिगो के और पानी सारा निचोड़ देंगे और कपड़े पे पूरी तरह से इसको फैला के अच्छा से इसको पोंछ लेंगे। जो भी इसमें कचरा रहेगा, गर्दा रहेगा, पूरी तरह से साफ़ हो जाएगी, एकदम क्लीन हो जाएगी। तो इसको पोंछने के लिए कॉटन कपड़ा से ही पोंछिएगा। और पोंछने से फ़ायदा ये भी होती है फ्रेंड कि ये थोड़ा नरम हो जाएगी, तो जब हम इस रेसिपी को बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा बनकर तैयार होगी। तो दो फ़ायदा है, एक तो इसमें का जो गर्दा है पूरा साफ़ हो जाएगा, बहुत सारा इसमें गर्दा भी रहता है, स्टार्च रहता है, तो ये एकदम पूरी तरह से साफ़ हो जाएगी और थोड़ा ये नरम हो जाएगी पोंछने से। भिगोना बिल्कुल भी नहीं है, सिर्फ इसको पोंछ के लेना है इस तरह से। तो देख सकते हैं एकदम पूरी तरह से क्लीन हो गई है, एकदम पूरा तरह से ये साफ़ हो गई है साबूदाना। आप पोंछने के बाद में हम दूसरे बर्तन में इसको निकाल लेंगे। तो दूसरे बर्तन में निकालने के बाद में अब हम चलेंगे गैस की तरफ, क्योंकि ये बनाने के लिए पूरी तरह से तैयार है। अब बिल्कुल इसको रखना नहीं है ज़्यादा टाइम तक। अब इसे फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे तेल गरम करके रखा है, तो ध्यान रखिएगा तेल को बहुत अच्छा से गरम करना हाई फ्लेम पे। दो से तीन दाना देख लेना है, जैसे ही ये ऊपर आ जाए तो पूरी तरह से देख सकते हैं तेल पूरी तरह से गरम है। अब साबूदाना धीरे धीरे करके डालेंगे, इस पर गिराएंगे। जैसे जैसे साबूदाना गिराएंगे ये फूलते हुए तैरते हुए ऊपर आ जाएगी। तो देख सकते हैं कितने बड़े बड़े साइज में ये साबूदाना फूल रही है। अगर तेल मीडियम लो फ्लेम पे रखेंगे, कम गर्म रहेगी तो साबूदाना नहीं फूलेगी। अगर हाई फ्लेम पे साबूदाना को डालेंगे और तेल पूरी तरह से अच्छे से गर्म होना चाहिए। अब दो से तीन मिनट तक इसको हाई फ्लेम पे उलटते पलटते साबूदाना को फ्राई कर लेंगे। तो दो से तीन मिनट फ्रेंड देख सकते हैं हो गई है और सभी साबूदाना फूल के तैयार हो गई है। अब इसको हम झारा से निकाल लेंगे सभी साबूदाना को। तो देख सकते हैं कि इसका कलर बिल्कुल भी चेंज भी नहीं हुआ है और काफ़ी अच्छा से साबूदाना फूल भी गई है। और बाकी जो साबूदाना बची हुई है इसी तरह से हम थोड़ा-थोड़ा करके तेल में फ्राई करते जाएंगे। आप कोई भी तेल ले सकते हैं, जो भी तेल आप खा सक खाते हैं वो तेल ले सकते हैं। किसी भी तेल में आप इस साबूदाना को फ्राई कर सकते हैं। तो ज़्यादा समय नहीं लगती है फ्रेंड, तीन से चार मिनट में साबूदाना फ्राई करके हो जाती है और काफ़ी कम समय में ये तैयार हो जाती है।
तो फ्रेंड, एक बात का मैं याद दिला दे रही हूँ, साबूदाना की अगर आप लोग को ये रेसिपी पसंद आई तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर से करिएगा और हमारे चैनल पर जो लोग नए आए हुए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और साथ में ही मूंगफली का दाना भी हम फ्राई कर लेंगे तेल में। तो आप मूंगफली का दाना भी कम ज़्यादा ले सकते हैं जितना आप बनाना चाहते हैं। तो दो से तीन मिनट तक इसको भी फ्राई कर लेंगे। तो मूंगफली दाना को फ्राई करते समय गैस का फ्लेम मीडियम लो रखना है और मीडियम लो फ्लेम पे इसको फ्राई कर लेना है ताकि ये क्रिस्पी हो जाए और जले ना, बस इतना ही फ्राई करना है। साथ में थोड़ा सा कड़ी पत्ता भी फ्राई कर लेंगे अगर आपके पास है। अब मेरे पास सूखा कड़ी पत्ता था तो मैंने सूखा कड़ी पत्ता को फ्राई कर लिया है, काफ़ी अच्छा टेस्ट आएगी इसमें। अगर नहीं है तो हटा सकते हैं। और साथ में मैंने लिया है पाँच से छः हरी मिर्च, उसको चीरा लगा लिया है। हरी मिर्च को भी फ्राई कर लेंगे। हरी मिर्च ज़रूर से डालिएगा फ्रेंड, काफ़ी टेस्टी लगती है हरी मिर्च। तो तीन से चार मिनट तक क्रिस्पी होने तक हरी मिर्च को भी फ्राई कर लेंगे। तो हरी मिर्च को फ्राई करते समय गैस का फ्लेम हाई रखना है, हाई फ्लेम पे फ्राई करना है। अब इसमें हम डालेंगे आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और गैस का फ्लेम मीडियम लो रखेंगे। और यहाँ पे मैंने लिया है पोहा, तो पोहा मैं आधा कप ली हूँ, तो दो बार में इसको मैं फ्राई करूँगी। तो आधा पोहा मैंने डाल दिया है। इस समय गैस का फ्लेम हाई रखने देना है जब पोहा को डालेंगे। पोहा जैसे ही फूल जाए पूरी तरह से अच्छा से सिक जाए, अब इसको छान के निकाल लेना है। तो देख सकते हैं हल्दी डालने से फ्रेंड इसका कलर भी चेंज हो गई है। अगर हल्दी नहीं डालेंगे तो इसका कलर चेंज नहीं होगी। अगर चाहे तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो हटा सकते हैं। इसी तरह से पोहा को भी फ्राई कर लेंगे। अब एक बर्तन में हम निकाल लेंगे। तो कोई भी बर्तन ले सकते हैं, थाली, परात या प्लेट। अब इसमें हम साबूदाना डाल दिए हैं, साथ में पोहा डाल देंगे और इसी के साथ में मूंगफली का दाना डाल देंगे। ये जो रेसिपी मैं बना रही हूँ फ्रेंड, नमकीन काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगती है और काफ़ी क्रिस्पी लगती है। और साथ में कड़ी पत्ता और साथ में जो मिर्ची फ्राई करके रखे हैं वो भी डाल देंगे। ये नमकीन बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आप इस नमकीन को ना, आप अगर व्रत में बना रहे हैं तो आप इसमें पोहा मत डालिएगा और साथ में डाल दीजिएगा आप व्रत में खाने वाला नमक। तो यहाँ पे मैंने काला नमक डाला है और थोड़ा सा सादा नमक डाला है, क्योंकि मैंने व्रत में खाने के लिए नहीं बना रही हूँ। तो आप अगर व्रत में बना रहे हैं तो व्रत का ही चीज़ डालिएगा। और पोहा की जगह आप यहाँ पे आलू को कद्दूकस करके उसको फ्राई करके डाल सकते हैं। अब इस तरीक़ा से नमकीन बनाकर आप किसी भी समय खा सकते हैं, व्रत में भी खा सकते हैं या चाय के साथ में खा सकते हैं। बच्चों के लिए ये टिफ़िन में भी दे सकते हैं, काफ़ी हेल्दी होती है। और साबूदाना तो बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है। आपको देखकर ही पता चल रहा होगा कितना क्रिस्पी बनी है। तो देख सकते हैं मैं आप लोग को मैश करके भी दिखा दे रही हूँ, बहुत ज़्यादा क्रिस्पी बनी है।
ये देख सकते हैं, ये दांतों में बिल्कुल भी नहीं फंसती है साबूदाना। अगर इस तरीक़ा से आप साबूदाना फ्राई करेंगे तो दांत में बिल्कुल भी नहीं फंसेगी और काफ़ी बड़े बड़े साइज़ में फूल कर होगी। मैं खा के भी दिखा दे रही हूँ तो देख सकते हैं फ्रेंड, बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनकर तैयार हुई है। तो ये जो हमारी नमकीन है, सस्ते में बहुत सारे नमकीन बनकर और मिनटों में तैयार हो जाती है। और किसी भी कंटेनर में इसको भर कर रख दीजिए, आप महीनों तक खाइए, बिल्कुल भी ख़राब होने वाली ये नमकीन नहीं है। तो फ्रेंड, आप लोग ज़रूर ज़रूर से ट्राई करिएगा। अगर पसंद आई होगी आज की रेसिपी तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करिएगा कि इस सावन के महीना में सभी लोग अपने घर में इस तरीक़ा से नमकीन बनाकर ज़रूर से खाएं। अगर आप व्रत में खा रहे हैं तो फ्रेंड व्रत का ही सामान इसमें डालिएगा। अगर बिना व्रत का खा रहे हैं तो आप इस तरीक़ा से बनाकर आप खा सकते हैं। अगर फेसबुक पे पेज पे आप लोग देख रहे हैं इस रेसिपी को तो फेसबुक पेज को ज़रूर से फॉलो करिएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ आप तक तुरंत का तुरंत ये वीडियो पहुँच जाए। तो है ना फ्रेंड, कमाल का नमकीन साबूदाना का। तो आप लोग कब ट्राई कर रहे हैं और किसके साथ में आप खा रहे हैं? मैं तो चाय से के साथ में खाना बहुत ज़्यादा पसंद करती हूँ। तो इस तरीक़ा से मैं अपने घर में नमकीन बना के रख देती हूँ। हमारे घर के सभी लोग इस तरीक़ा से नमकीन खाते हैं, काफ़ी हेल्दी होती है और खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगती है और कम समय में कम सामानों में बनकर तैयार भी हो जाती है। तो फ्रेंड, आज की अगर रेसिपी आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करिएगा।
आज हम अरबी को घिस कर बहुत ही चटपटा और स्वादिष्ट रेसिपी आप लोग के साथ में शेयर कर रही हूँ, काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगी। अरबी को पहले पन्नी में डाल के इस तरह से थैली में इसको पटकेंगे तीन से चार बार तो इसका जो छिलका है ना पूरी तरह से निकल जाएगी। तो बहुत आसान ट्रिक है, तो ज़रूर से अपनाइएगा। अरबी को अच्छे से धो के इसको ग्रेट कर लेंगे, बारीक वाले मोटे वाले एक बाउल में निकाल लेंगे। निकालने के बाद मसाला डालेंगे, कुटा हुआ लाल मिर्च पाउडर, धनिया हल्का सा डाल देंगे, धनिया की पत्ती, स्वाद अनुसार नमक, कॉर्नफ्लावर डाल देंगे या इसके बाद में मैदा या तो गेहूं का आटा इसको घोल बना के तैयार कर लेंगे। आलू लेंगे उबला हुआ, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, लाल मिर्ची डाल देंगे, हरा मिर्ची, धनिया की पत्ती, प्याज, मैगी मैजिक मसाला डाल देंगे, थोड़ा सा नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। इस तरह से रोल बना के तैयार कर लेंगे और जो हम घोल बना के रखे हैं उसमें डुबोएंगे और इसके ऊपर पूरी तरह से इसको चपका देंगे। अब गरम तेल में इसको फ्राई करके निकाल लेंगे पूरी तरह से, ये सुनहरा गोल्डन हो जाए मीडियम लो फ्लेम पे। तो लीजिए नए तरह की नाश्ता।